तो मसालों के बाद बात करें यहाँ से अगर अब ग्वार कॉम्प्लेक्स की, तो हम देख रहे हैं guar गम का दिसंबर वायदा 10,112 पर ट्रेड कर रहा है, 10,668 का ही लगा चुका है, पाँच फीसदी का निचला सर्किट है, पाँच फीसदी का लोअर सर्किट है। वहीं guarseed का दिसंबर वायदा देख रहे हैं सत्तावन सौ इकतीस पर ट्रेड कर रहा है, 5,950 का हाई लगा चुका है और साढ़े तीन फीसदी का लोअर सर्किट। हम देख रहे हैं कि आज हफ्ते के पहले कारोबारी दिन जैसा कि ग्वार ने क्लोजिंग होते होते लोअर सर्किट लगाया था, आज हफ्ते के पहले कारोबारी दिन ग्वार में वही गिरावट अभी भी जारी है। guar गम में पाँच फीसदी से ज़्यादा का लोअर सर्किट और guarseed में साढ़े तीन फीसदी का लोअर सर्किट, निचला सर्किट लगता नजर आ गया है। जो एक्सपर्ट्स हैं वो लगातार यही बता रहे हैं कि ग्वार में टेक्निकली अगले कारोबारी सप्ताह ऐसा हो सकता है, ऐसा हो सकता है कि guar गम और guarseed में टेक्निकली कह रहा हूं मैं, कह रहा हूं मैं ये कि टेक्निकली कुछ हल्की फुल्की बढ़त बनती नजर आए, लेकिन उन पर खरीदारी की सलाह बिल्कुल भी नहीं दे रहे हैं निवेशक। जो हमारे एक्सपर्ट्स हैं उनका यही कहना है कि ग्वार में अभी ऊपरी स्तर पर अगर आप बिकवाली कर सकते हैं तो बिकवाली करके जरूर चल दें अगर आपको उछाल मिलता है, वरना ये जो कीमतें हैं यहाँ से अभी और ज़्यादा निचले स्तर पर गहराने वाली हैं। हो सकता है guar गम दस हज़ार से भी ज़्यादा नीचे जाए, नौ हज़ार, नौ हज़ार पाँच सौ ऐसे भी जो कीमतें हैं वो आती दिख जाएं तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। यहीं से बात करें guarseed की, तो guarseed में भी हमने सत्तावन सौ का लेवल आज देख लिया है। अगर नीचे में चौवन सौ, पचपन सौ, छप्पन सौ तक का भी लेवल दिख जाए guar गम, guarseed में, तो भी कोई बड़ी बात नहीं होगी। हालांकि guar गम के जो फंडामेंटल्स हैं वो मजबूत हैं, क्योंकि ग्वार का जो प्रोडक्शन है पिछले साल के मुकाबले इस बार कम ही रहने वाला है और जो एक्सपोर्ट डिमांड है वो भी ठीक ठाक ही है। लेकिन जो crude प्राइसेस में यानी कच्चे तेल की कीमतों में जो गिरावट देखने को मिली है अचानक से, उसका असर कहीं ना कहीं ग्वार की कीमतों पर पड़ता नजर आ रहा है, जिसकी वजह से हम ग्वार में ये गिरावट बनती देख रहे हैं। और दूसरा, अब ग्वार की जो मंदी तेजी है अब वो प्रोडक्शन पर इतनी डिपेंड नहीं कर रही है जितने की अब डिमांड पर हो रही है। अब ग्वार के जो फंडामेंटल्स हैं धीरे-धीरे डिमांड की ओर शिफ्ट होते नजर आ रहे हैं, क्योंकि अगर प्रोडक्शन कम भी है और डिमांड किसी पर्टिकुलर चीज़ की है ही नहीं तब भी उसकी कीमतें नरम ही रहेंगी। लेकिन प्रोडक्शन कम है, डिमांड ज़ोरों पर है, तो कीमतें उछल जाती हैं। तो अभी इस पर डिमांड पर भी असर पड़े, आ, आ, जो ग्वार है उसकी डिमांड पर भी काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करेगा कि आगे जाके ग्वार की कीमतें क्या रहेंगी। लेकिन अभी ओवरऑल रुझान guar गम, guarseed में गिरावट वाला ही रहेगा, नरमी वाला ही रहेगा। ऊपरी स्तर पर बिकवाली करके चलना अभी सही रहेगा। और guar गम और guarseed में जो एक्सपर्ट्स हैं वो अभी निवेश की सलाह बिल्कुल भी नहीं दे रहे हैं। guar गम और guarseed से अगर आप अभी दूरी बना लें तो ही ज़्यादा बेटर रहेगा।